कि तो ही गाइज दोस्तों के सब्सक्राइब लोग राइड में आपसे लोग स्वागते हैं तो आप से पता हुआ कि में किसी प्लेक्ट्र स्कूटर की इलेक्ट्र को इकलिजी की कभी भी कोई इंफॉर्मेशन आती है तो आपके साथ जेर का था टा वीडियो बनाता हो एट आ अब अच्छा नहीं है इतना अच्छा है तो आप इस वीडियो के देखने के बाद में आपके लास में बताऊंगा कि आपके लिए बैस हो सकती है नहीं अगर आप डेली का 20 या 30 किलोमेटर जाते हो तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना आप हम यहां पर पूरी तरसे के बारे में रेंज के बारे में बात करेंगे इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले हम बात करें दूस्तों इस गाड़ी की प्राइज कितनी है तो आपको दूस्तों लुक के बात करें तो लुक आपको मतलब ओकी नवा प्रेज का था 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 आने वाला है डुक भी काफ़े अच्छा है ओके नावा ने इस गाड़ी को लॉंच किया एक लगबग एग या दो मत हो चुके इस गाड़ी को लॉंच होने के बाद तो यहाँ पर काफी सारे फिर्ट्स के घ्रेंग का कमेंट वगेडर इसमें के रिवीव बना तो आज किस बीडिव पूरी तरस इसमें रिवीव होने वाला आए ओके नावार के बारे में तो प्राइस के बात करें तो आपको 40,000 क्यास पासे आपको एक श्यूरूम मिलने वाली है जिए दोस्तों एक शूरूम मतलर वान रोड वगेरा कुछ नहीं है इसमें ड्राइव वगेरा कुछ आपको टेंशन नहीं है जैसे ओके नावा काज रिच थर्टी आया था वेसी एक एक स्कूटर है अच्छा है अगर आप मतलब दिखने में काफी अच्छी लगती है अगर आप तर्ण वाल वगेरा मतलब कोई भी एलेक्ट्री स्कूटर में जाते तो उससे अच्छी दिखने भी अच्छी अच्छी मतलब लुक आप देख सकते हो सामने लुक काफी ऑसम है आपको ड्राइव लैसन वगेरा कुछ इसमें रेगुरल न के बाद तो कंपनी आप बोल रही है 60-70 किलोमेटर बढ़ दोस्तों आपको इसमें पत्चास ऐसाथ किलोमेटर पकड़ लिजिए अगर आप ज़्याद इस्पिड में जाता तो फिफ्टी आफ फिफ्टी फाय का किलोमेटर पर के आसपास पकड़ लिजे इसमें बैटरी की अपको लिटे एसे कि बैटरी अविलेबल एज यह अदस्तो लिटेसेट की बैटरी जो आप को हुष मंने लेटमायन की बैटरी जल्द दीया आपको अविलिट हो जाएगी कि आपको लिट Questions कोटर में लिटमायन की बैटरी आ गईestion यह सब्लाएं तो इसमें Kampani आप प्रेस्ट में 6Bし में चारब चुन्ट्रेइर यो कि पाइटर चारब्रे पूरी परण बात करे चारजर्ण टाइम की बात करते दो चार्जिंग टामiness के बात करे तो चार या पाँच घंटे क्लाइम करते हैं 30 35 के सपास मतल다면 25 थोंकर क्लाइम करते है तो आप में बहुत शौकें था कि यही इतना कंपनी क्लाइम करते हैं आप को माने अपेर्व मेंने ढिए के लिए मच और इसका देखा है तो 45 लिए 48 कि इन्टा हो करच घुल्ड होता है आप अपोट्रल वाइकल सो वसे सब्सक्राइब वाइस प्रेटर लेते हो तो यह काफी अच्छा है इसका सपीड भी तो उसका बात करते दिश्ट की तो सिस्ट दोबात करें तो वेडिरिश्ट की मुझे काफी अच्छा सिट लगाए ओकिनवा के जितने प्रोडट है उसमें से काफी अच्छा सीट ही इसमें लेदर जैसा आपको याप पर कवर वगएरे मिल जाएगा इनका सीट की बात करें तो काफी अच्छा लुक देखने को मिल जाएगा एंड यहाँ पर मुझे अच्छे बात लग तो इसमें वेशन नहीं है आपको सीट काफी एच्छा सीट देखने को मिल जाएगा तो सीट की बात करें सीट भी काफी अच्छा है बाद हम बात करें मोटर की तो इसमें मोटर पावर को मतलब कितना है मतलब कौन सा मोटर है एंड पावर कितनी है तो मोटर की बात करें तो इसका 2508 है एंड मैक्सिमन पाउर यहां पर कंपनी नहीं बाता है बट काफी अच्छा स्पीड भी देता है मोटर सो उसके बाद हम बात करें टायर्स की तो टायर दोस्तों इसमें 10 इंच के टायर विद टूबलेस टायर है दोनों टायर टूबलेस टायर वगेरा है एंड दस इंच के टायर है तो काफी कम इंच है अगर आप ओके ना प्रेज में यार 5,8 इंच मतलब बड़ा होता है 12 इंच का टायर मिल जाता है निहां में 10 इंच का टायर है जो देखने में भी काकि अच्छा है इंड स्कूटर की बात करें तो स्कूटर मेरे को तो बहुत ही पसंद आई है सो उसके बाद हम बात करते हैं इस ब्रेक्स की तो दोनों टायर में आपको ड्रम्स ब्रेक मिल जाते हैं विट आपको ए ए ब्रेक्स सिस्टेम आपको मिल जाएगा जो कि electronic एसेंस्टेड ब्रेक्टिंग सिस्टेम आता है जो आपको मतलब गाड़ी के में आप ज्याद से का मतलब ये है कि अगर आप ज्यादा स्पीड पर ब्रेक लागाते तो आपकी गाड़ी श्लिप नहीं होती तो इसे कारण म customize को Decis गोलते है तो चले दूसके बाद हम बात करते इसके संपेशन के बारे मिसमें में संप्पेशन को है तो के बात करें फ्रंट में आपको हइंड्रालिक टेली स्थापिक का सस्पेशन मिल जाएगा अंड रियर की बात करें अब ब्रेंन करें डुल शक् apenas और भ। टूल technology के साथ आपको इस स्पिंशल मिल जाता जो की ओकिनावा एरेज का है जो उसके बाद हम बात करते स्पीडो मेंटर इसमें स्पीडो मेंटर वग्यरा कैसा है है सो सबी ऐलेक्री स्कूटर ओकिनावा के जो आते है तो उसमें डिजिटल में आता है वैसे आपको जिसमें सो उसका यहाँ पर आया है इंफॉरमेशन 19 लिटर का जो आपको एक हिलमेटर रखी सकते हो एंड काफी साली जगा भी मिल जाती है जैसे कि आई परेज में बहुत ही कम जगा है बट इसमें काफी अच्छा जगा दी गई है ओके नावा ने तो उसके बाद हमारा यहाँ पर आ साथ आता है तो जो काफी अच्छा लगता है उसके बाद हम बात करें स्कूटर की लोडिंग कैपसेटी की तो दोस्तो एक सुपचास केजिए का लोडिंग कैपसेटी कंपनी क्लैम करते है बता आप सब्सक्राइब को पता हुआ की काफी सारे एलेक्ट्रे को स्कूटर इतन लोड़ ले लिए बाइब ले लेते हैं कुछ यह ओबाइब की सवाइक जो मेइश करते हुत मैं स्कोटर करता हूं जो अच्छ cáp तो यहाँ पर हो गया इसके सब्सक्राइब करें करें तो जैसे की रिच थर्टी रिच हो गया तो इसे बेटर यह स्कूटर है अगर आप डेली का 20 या 20 किलोमेटर का सपाथ अगार जाते हो तो भी सियाथ इसके सब्सक्राइब हो सकते हो अगर इसकी बैटरी खराब होने के बाद तो आपके लिए यह बेस्ट इलेक्टर सकूटर हो सकते हैं मेरे को भी बहुत पसंद आया है और यह प्रोडक्त जो खिनावा इलेक्ट्रिक वाइकल है जिसका नाम उकिनावा रेज है जो उकेनावा पी मतलब बच इसका कट किया है जो दिखने में काई है जिसके अच्छे हैं में आपके साथ किया है तो आपको ये वीडियो अच्छे रहे हो तो प्लिज लाइक जोरो करना है नहीं है तो प्लिज चैने को सब्सक्राइब और बैल आइकन को जोरो दबाना क्योंकि यहाप पर आपको ऐसी एलिक्टरिक वाइकल्स की वीडियो जेकरने वोग मिल जाएगी सो चैने में मिलता पो नेक्स वर अमेजिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर और गुडबाए